Subscribe करें Buzz2Day Tech चैनल को और बेल आइकन को दबाएं टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हाय गाइस, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं Buzz2Day Tech। गाइस, अगर आप blogger से अपने क्विज ब्लॉग की शुरुआत करना चाहते हैं और आप ये सोच रहे हैं कि blogger पर आप क्विज कैसे क्रिएट करें, तो इस video में मैं आपको आज एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा कि जहां पर आप बिना किसी programming knowledge के या फिर अगर आप non-technical background से भी हैं तो आप बहुत आसानी से blogger पर अपना एक dynamic quiz create कर सकते हैं। dynamic quiz मतलब कि एक ऐसा क्विज हम यहाँ पे डेवलप करेंगे, क्रिएट करेंगे जिसमें कोई programming लैंग्वेज का यूज़ नहीं है। साथ ही साथ आपको आपके सही जवाब और गलत जवाब के अनुसार आपको आउटपुट मिलेगा कि आपने कौन सा सवाल सही किया, कौन सा सवाल गलत किया और टोटल ओवरऑल आपका स्कोर क्या रहा। तो एक बहुत ही dynamic quiz हो जाता है, वो भी बिना किसी programming लैंग्वेज के। तो इसको कोई भी क्रिएट कर सकता है। इसके लिए जो ट्रिक मैं आपको इस video में बताऊंगा, उस ट्रिक में हम एक टूल का यूज़ करेंगे और उस टूल की मदद से हम यहाँ पर वो वेब पेज क्रिएट करेंगे जिसको हम अपने ब्लॉग पर पोस्ट करेंगे। हालांकि आप इस वेब पेज को blogger के साथ-साथ आप किसी और website पर भी पोस्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं किस तरीके से यूज करेंगे। इस पेज को डेवलप करने के लिए जिस टूल का हम यूज लेंगे उसका नाम है हॉट पटेटोज। आप यहाँ पे देख रहे हैं आइकन हॉट पटेटोज 7 यहाँ पे लिखा हुआ है, वर्जन 7 मैं यहाँ पे यूज ले रहा हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इसको डाउनलोड कैसे करना है आपको। ठीक है, तो आपको जस्ट गूगल पर जाना है और लिखना है हॉट पटेटोज, ठीक है, डाउनलोड। ये लिखते ही आपके पास पहला लिंक आएगा हॉट पटेटोज होम पेज, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपके पास इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा हॉट पटेटोज वर्जन 7। ठीक है, यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा download hot potatoes for Windows from here. अगर आप कोई और ओएस यूज कर रहे हैं लाइक मैक ओएस यूज कर रहे हैं तो आप यहाँ से यूज कर सकते हैं, अदरवाइज विंडोज के लिए आप यहाँ से डाउनलोड करें। ठीक है, इस पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं, ओल्डर वर्जन यहाँ पर अवेलेबल है। ठीक है, तो 7 मैं यूज कर रहा हूँ, इसी पर क्लिक करके आप डाउनलोड करेंगे। एट टू नाइन एम बी का मात्र टूल है। ठीक है, इसको डाउनलोड करने के बाद आपको इंस्टॉल करना होगा और इंस्टॉल करने के बाद इस तरीके से आइकन डेस्कटॉप पे आ जाएगा। अगर किसी तरह की दिक्कत आती है इस तरीके से डाउनलोड करने में तो आपको डाउनलोड लिंक हमारे TeleGram चैनल पर, साथ ही साथ Facebook Group पर भी आपको मिल जाएगा, आप वहां से, आप वहां से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए ओपन कर लेते हैं हॉट पटेटोज को। मुझे आशा है कि आपने blogger पर अपना एक ब्लॉग क्रिएट कर रखा होगा और अगर आपने नहीं कर रखा है तो काफ़ी सारे वीडियोस हैं यूट्यूब पर, आप देख सकते हैं। अगर आप मुझसे कहेंगे तो मैं भी आपके लिए एक स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस blogger पर क्रिएट करने के लिए बना दूंगा कि किस तरीके से आप ब्लॉग क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने पहले से कर रखा है तो आप बहुत ईजिली इसको कर पाएंगे। अब आप इसका इंटरफेस देखिए, यहाँ पर आपका सॉफ्टवेयर ओपन हो गया है जिसका नाम था हॉट पटेटो। ठीक है, तो यहाँ पर आपके पास काफ़ी सारे पोटैटोज आ रहे हैं यहाँ, जिसका नाम लिखा रहा है J cloze, J match, J cross, J mix, J quiz and the masher. ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक क्विज डेवलप करना है तो आपको जे क्विज यूज लेना है। आपके पास यहाँ पर भी सेम ऑप्शन मिल जाएंगे, पोटैटोज में जाएंगे तो J quiz, J cloze, J match, J mix, J cross and masher. ठीक है, तो यहाँ पर ये काफ़ी सारे फीचर हैं इस टूल के, जहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें आप क्रिएट कर सकते हैं एज अ वेब पेज। ठीक है, तो यहाँ पर हमें जे क्विज यानी कि जे क्विज यूज़ लेंगे क्योंकि हम एक क्विज डेवलप करने वाले हैं। तो आप जे क्विज या तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं इस पोटैटो पे, या फिर पोटैटोज में जाके जे क्विज पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपके पास एक नई विंडो ओपन होगी जे क्विज की। ठीक है, यहाँ पर एक नई विंडो ओपन हो गई है आपकी। विंडो ओपन होने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका इंटरफेस कुछ ऐसा है। पहले टाइटल लिखा आ रहा है, देन उसके बाद क्वेश्चन वन और उसके बाद आंसर, देन फीडबैक। तो सबसे पहले आप यहाँ पर टाइटल लिख देंगे, जिस भी सब्जेक्ट से रिलेटेड है या फिर जो भी टाइटल आप देना चाहते हैं अपने क्विज का वो आप लिख सकते हैं। कंप्यूटर साइंस क्विज मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ। ठीक है, कंप्यूटर साइंस क्विज। और यहाँ पर क्वेश्चन वन, मैं आपको यहाँ पे पांच क्वेश्चन डेमो के तौर पे यहाँ पे ऐड करके बताऊंगा। आप यहाँ पर कितने भी क्वेश्चन ऐड कर सकते हैं, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पचास, सौ, जितने भी क्वेश्चन एक क्विज में आप ऐड करना चाहें। यहाँ पर कुछ क्वेश्चन मैंने नोटपैड की फाइल में लिख रखे हैं जिससे कि टाइम ज़्यादा वेस्ट ना हो सोचने में। तो यहाँ पर व्हाट इज़ कंप्यूटर हम पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। यहाँ पर आपके पास क्वेश्चन वन लिखा आ रहा है, ये बॉक्स में आपको क्वेश्चन टाइप करना है। देन इसके आगे जस्ट आप देखिए आपके पास एक ड्रॉप डाउन आ रहा है, किस तरीके का क्वेश्चन आपको क्रिएट करना है, मल्टीपल चॉइस या फिर शॉर्ट आंसर, हाइब्रिड या फिर मल्टी सिलेक्ट। तो यहाँ पे हम मल्टीपल चॉइस पे वर्क कर रहे हैं तो मल्टीपल चॉइस सिलेक्ट रखेंगे। यहाँ पर आप आंसर आ जाते हैं, ये चार बॉक्स आ रहे हैं, आपको इन चारों बॉक्सों में चार ऑप्शन लिखने हैं। किस तरीके से लिखेंगे, इस तरीके से मैं लिखता हूं। ठीक है, मैं यहाँ पे कॉपी करके यूज दे रहा हूँ जिससे कि बहुत ज़्यादा टाइम ना लगे मुझे सोचने में। आपके पास क्वेश्चन एंड आंसर आपके पास होंगे तो आप फटाफट से कर पाएंगे। ठीक है, तो हमने यहाँ पर चार ऑप्शंस लिख लिए कि हमारे क्वेश्चन के क्या ऑप्शंस हो सकते हैं। यहाँ पर फीडबैक का ऑप्शन आ रहा है। इस फीडबैक के ऑप्शन में आप जो भी आंसर आपका सही हो उसके बारे में डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं। जब आप सही सवाल का सही जवाब देंगे तो साथ में आपको डिस्क्रिप्शन भी शो करेगा। ठीक है, यहाँ पर आपके पास तीसरे यहाँ पे सेटिंग में आपके पास लिखा आ रहा है करेक्ट, और करेक्ट जो भी आपका आंसर सही हो उस पर आपको टिक मार्क कर देना है इस तरीके से। ठीक है, तो ये हमारा electronic machine, what is computer, computer is an electronic machine, इसको हमने करेक्ट कर दिया। ओके, इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी कि हमारा पहला क्वेश्चन क्रिएट हो गया है। ठीक है, माइंड में आप एक इमेज बना लीजिए, पहला क्वेश्चन आपका क्रिएट हो गया है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन, दूसरे क्वेश्चन के लिए यहाँ पर आ जाइए, आपके पास बटन आएगा नेक्स्ट का, इस पर क्लिक कीजिए। Question number two, question number two add करते हैं, इसमें ऑप्शन ऐड करते हैं।
ओके, तो चारों ऑप्शन हमने ऐड कर दिए, क्वेश्चन ऐड हो गया। क्वेश्चन हमारा what is not an input device, तो जो इनपुट डिवाइस नहीं है वो कौन सा ऑप्शन है, तो आपका आंसर है इसमें प्रिंटर। प्रिंटर क्योंकि एक आउटपुट डिवाइस है, तो आप प्रिंटर पर करेक्ट कर देंगे। अगर आपको कुछ फीडबैक या फिर डिस्क्रिप्शन लिखना है तो आप यहाँ पर लिख दीजिए printer is an output device. ठीक है, तो हमने यहाँ पर एक डिस्क्रिप्शन भी लिख दिया कि आपको आइडिया लग जाएगा किस तरीके से वर्क कर रहा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ मूव करते हैं। फुल फॉर्म ऑफ बीएमपी, हमने क्वेश्चन थ्री पुटअप किया, इसके चार ऑप्शन यहाँ पर डाले। ओके, इस तरीके से हमने यहाँ पे चार ऑप्शन डाल लिए। ओके, इसमें full form BMP, the full form of BMP is bitmap picture. ठीक है, इसको करेक्ट कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन आगे बढ़ता जा रहा है और ऑटोमेटिकली क्रिएट होगा, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ अपना क्वेश्चन एंड आंसर यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर रहे हैं। यहाँ पर हमारे पास क्या क्वेश्चन है इस बार, the unit in CPU which performs arithmetic and logical operation is. पहला ऑप्शन है सीयू कंट्रोल यूनिट, दूसरा ऑप्शन है रजिस्टर, तीसरा ऑप्शन है एएलयू एंड चौथा ऑप्शन है कैशे मेमोरी। ठीक है, कैशे मेमोरी, तो यहाँ पर जो सही जवाब है वो एरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट है, जो दोनों तरीके के ऑपरेशन परफॉर्म करता है। तो चार क्वेश्चन हमारे हो गए हैं, एक और क्वेश्चन ले लेते हैं। Which one of the following, यहाँ पर फिफ्थ पे मूव करा हमने, ठीक है, वन बाय वन फिफ्थ पे हमने मूव करा। Which one of the following does not fall under the category of the secondary storage device. ठीक है, तो यहाँ पर पहला है हमारा एसरैम, दूसरा है हार्ड डिस्क, तीसरा है ऑप्टिकल डिस्क, चौथा है विंचेस्टर। ठीक है, which one of the following does not fall under the category of secondary storage device, तो आपका आंसर है इसमें एसरैम, क्योंकि ये एक रैम है जो कि प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है, बाकी सभी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है। ठीक है, तो पांच क्वेश्चन हमारे क्रिएट हो गए हैं। हाँ, इस क्विज का एक और फीचर मैं आपको बता दूं जो आपके लिए काफी ज्यादा यूजफुल होगा, कि इस क्विज में क्वेश्चन या फिर आंसर में आप इमेज भी इंसर्ट कर सकते हैं। कैसे, चलिए देखिए। सपोज मैं इस क्वेश्चन में, जो पहला क्वेश्चन है व्हाट इज कंप्यूटर, इसमें क्वेश्चन में हम कंप्यूटर की इमेज पुट कर देते हैं, इंसर्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है insert picture from a web URL. ठीक है, तो आप एक वेब यूआरएल से फोटो को इंसर्ट यहाँ पे कराएंगे। इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके पास एक विंडो ओपन होगी जहां पर आपके पास पहले बात तो अलाइनमेंट आ रहा है, किस तरफ आपको पिक्चर रखनी है, उसके बाद विड्थ एंड हाइट आ रही है। तो फोटो के साइज को सेट करने के लिए आप विड्थ एंड हाइट जरूर सेट करें, नहीं तो आपका जो क्वेश्चन है या फिर आंसर है वो एक्सपेंड कर जाएगा फोटो के साइज के हिसाब से, तो आप यहाँ पे सेट करें। ठीक है, इसके बाद ऑल टेक्स्ट यानी कि पिक्चर पर जब आप अपना कर्सर लेके जाएंगे तो आपको एक टेक्स्ट शो करेगा, तो वो टेक्स्ट आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं या फिर क्वेश्चन मार्क आ रहा है तो आप उसको हटा सकते हैं। ठीक है, टाइटल भी मैं यहाँ पे कंप्यूटर डाल देता हूँ। ठीक है, यहाँ पर लिंक यूआरएल आ रहा है। अब आपको यहाँ पर जो फोटो है क्वेश्चन के हिसाब से उसका लिंक चाहिए, तो उसका लिंक आप कैसे फाइंड आउट करेंगे, आप गूगल पर जाएं। ठीक है, गूगल पे जाने के बाद मैं सपोज कंप्यूटर जेपीजी यहाँ पे सर्च करता हूँ। आप जो भी फोटो यूज लेंगे वो जेपीजी ही सर्च करेंगे या फिर जेपीजी अपने गूगल ड्राइव में स्टोर करके उसका लिंक आप यूज ले सकते हैं। ठीक है, किस तरीके से, सपोज हमें ये कंप्यूटर चाहिए, इस कंप्यूटर की इमेज चाहिए, इसको राइट क्लिक करेंगे आप, open image in new tab आपने करा और आपके पास इस तरीके का लिंक है। ठीक है, ये आपकी इमेज का लिंक है, इसको आपको यूज करना है, एंड में आपको ऐसे लिखा आना चाहिए। ठीक है, तो ये तो हमने किसी भी पर्टिकुलर एक्सटर्नल website से लिंक लिया। आप क्या करेंगे कि आपको अगर अपनी पर्सनल इमेज या फिर आपको अपने किसी सब्जेक्ट से रिलेटेड इमेज क्रिएट करके आप गूगल ड्राइव में अपलोड कर सकते हैं और वहां से वो लिंक पेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जे क्विज में आ गए हम, यहाँ पर हमने लिंक यूआरएल पेस्ट किया और ओके कर दिया। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखिए अपने आप programming ऐड हो गई इमेज एसआरसी करके। ठीक है, इसमें आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, सब कुछ सेट है, अलाइनमेंट एंड पिक्चर का साइज सब कुछ सेट है। अब आपको क्या करना है, आपके पांच क्वेश्चन क्रिएट हो गए, सपोज आपके पचास क्वेश्चन क्रिएट हो गए। अब आपको क्या करना है, फाइल में जाना है, यहाँ पर आपके पास आएगा create web page then standard format, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आप डेस्कटॉप पर या फिर कहीं पर भी अपनी ये फाइल सेव कर सकते हैं। सपोज मैं क्विज के नेम से ये फाइल सेव कर देता हूँ। ठीक है, then save कर दिया। सेव करते ही डेस्कटॉप पे ये फाइल सेव हो गई, आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से ये फाइल सेव होकर आ गई है। और यहाँ पर एक विंडो ओपन हो गई है, view the exercise in my browser, यानी कि आप इस क्विज को डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं ब्राउजर में। ठीक है, मैं अभी नथिंग करता हूँ, इसको हम क्लोज कर देते हैं, हमारा काम इसका टूल का हो गया, हमने क्विज अपना क्रिएट कर लिया। नो कर देंगे, क्लोज, एंड इसको भी हमने क्लोज कर दिया। अब हम अपना क्विज रन करके देखते हैं, इस पर डबल क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देखिए आपका जो क्विज है what is computer, इस तरीके से बटन आ रहे हैं यहाँ पर, और आपका क्विज यहाँ पर रन हो गया है, शो ऑल क्वेश्चंस आ रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएंगे तो इस तरीके से आएगा, और नेक्स्ट जाएंगे तो इस तरीके से आएगा, यानी कि जो हमने क्वेश्चन क्रिएट करे थे वो यहाँ पर शो हो रहे हैं। ठीक है, प्रीवियस नेक्स्ट के बटन भी आ रहे हैं। ठीक है, अब हम आंसर करके देखते हैं। ठीक है, what is computer, computer is an electronic device, इस पर टिक किया हमने, correct, your score is hundred percent, question completed so far one upon five, पांच में से एक क्वेश्चन का आंसर दे दिया। ओके, नेक्स्ट चलते हैं, which is not an input device. ठीक है, प्रिंटर हमारा सही जवाब था, इस बार गलत जवाब देते हैं, गलत जवाब देने पर देखते हैं क्या होता है। माउस, माउस <clears throat> क्रॉस आ गया, आप देखिए यहाँ पे ओके करते हैं, सॉरी ट्राई अगेन, ओके कर दिया हमने। फिर प्रिंटर पे क्लिक करते हैं, ओके करते हैं, यहाँ पर printer is an output device, देखिए जो डिस्क्रिप्शन हमने ऐड करा था वो हमको यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ओके कर देते हैं, then next करते हैं, सही जवाब देते हैं, then next करते हैं, सही जवाब देते हैं, then next करते हैं, यहाँ पर सही जवाब देते हैं। तो आप देख सकते हैं एक सवाल हमारा गलत हुआ था, यहाँ पर स्कोर हमारा 93% बता रहा है, यानी कि एक सवाल हमारा गलत हुआ था। You have completed the exercise. और फीचर देखिए इसके, यहाँ पर आपके पास शो ऑल क्वेश्चन आ रहा है, आप चाहें तो एक पेज पे सारे क्वेश्चन देख सकते हैं इस पे क्लिक करते ही इस तरीके से, ठीक है। आप चाहें तो वन बाय वन देख सकते हैं इस तरीके से, ये आपकी चॉइस है, ठीक है। अब इसको कर देते हैं क्लोज। अब बात आती है कि इसको हम अपने ब्लॉग पर, Blogger पर कैसे ऐड करें। इसको कर दीजिए क्लोज, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने Blogger पर, ठीक है। आप सभी ने Blogger पर अगर ब्लॉग क्रिएट कर रखा होगा तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस नजर आएगा। ये मेरे एक डिफ़ॉल्ट Blogger है जिसको मैं बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं कर पाता हूँ। तो यहाँ पर पोस्ट, स्टैट्स, कमेंट्स, अर्निंग ये सब शो होगा आपको। और यहाँ पर नीचे राइट हैंड साइड में एक प्लस का साइन शो होगा आपको, जिसपे क्रिएट न्यू पोस्ट लिखा आ रहा है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको व्यू ब्लॉग करके ब्लॉग दिखा देता हूँ किस तरीके का इसका इंटरफेस है। एक साधारण सा ब्लॉग है ये, ठीक है, जिसमें इस तरीके की पोस्ट यहाँ पर आपको नजर आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इन पोस्ट को पढ़ सकते हैं इस पर क्लिक करके इस तरीके से, ठीक है। तो हमें यहाँ पर एक पोस्ट क्रिएट करनी है, ओके। तो हमारी जो नई पोस्ट है वो यहाँ पर आ जाएगी। तो यहाँ पर चलिए प्लस के साइन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपके पास पोस्ट को लिखने के लिए इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। सबसे पहले ऊपर टाइटल कंप्यूटर साइंस क्विज, जो भी आप टाइटल देना चाहें, जो आपका टाइटल गूगल पर सर्च करने पर आए, यानी कि अगर आप गूगल पर सर्च करते हैं तो जो हेडिंग आप यहाँ पर आएगी वो आप टाइटल में लिखेंगे, ओके। इसके बाद नीचे यहाँ पर आप ये कैनवास है आपका, ये पेज है आपका जहाँ पर आप लिखते हैं कुछ भी, suppose my name is X Y Z या फिर जो भी है यहाँ पे लिखते हैं और इसको फॉर्मेट कर सकते हैं ऊपर दिए हुए टूल से। लेकिन आपको क्या करना है, यहाँ पर जो आपने वेब पेज क्रिएट करना है वो शो करना है, वो आप कैसे करेंगे, तो उसके लिए आप क्या कीजिए, सबसे पहले इसको तो हम मिनिमाइज कर देते हैं। ये था आपका web page quiz dot S T M. इस पर आप राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करते ही आप ओपन विद इसको नोटपैड करेंगे, ठीक है, ओपन विद नोटपैड करेंगे, ठीक है। कंप्लीट इसमें ऑटोमेटिकली स्क्रिप्ट आई है, आपको कुछ नहीं करना है इसमें। आपको क्या करना है, कहीं पर भी क्लिक कर देना है कर्सर पर, और कंट्रोल ए दबाना है, then right click करके इसको कॉपी करना है और वापस से मिनिमाइज कर देना है। ठीक है, पूरी स्क्रिप्ट, पूरी कोडिंग आपको कॉपी कर लेनी है जो आपने नहीं लिखी है, सिर्फ जनरेट करी है। अब आपको इसको पेस्ट करना है, कहाँ पर? आपको ब्लॉग पे पोस्ट करने के लिए यहाँ पर साधारण टेक्स्ट एडिटर में आप इसको पेस्ट नहीं करेंगे, आप इसको पेस्ट करेंगे HTML editor में या फिर HTML view में। कहाँ पर आएगा ये ऑप्शन आपको यहाँ मिलेगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे HTML view लिखा रहा है। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो एडिटर है वो चेंज हो जाता है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं B R tag, break row का टैग आ रहा है एक, इसको आप डिलीट कर दीजिए, कोई जरूरत नहीं है। आपको क्या करना है, राइट क्लिक करके जो भी आपने कंप्लीट कॉपी करी थी स्क्रिप्ट यहाँ पर पेस्ट कर देनी है। ठीक है, यहाँ पर वो पेस्ट होके आ गई है कंप्लीट स्क्रिप्ट। आपके कितने ही क्वेश्चन हो, पूरी की पूरी स्क्रिप्ट आपको यहाँ पे पेस्ट कर देनी है। Then आप क्या करेंगे, then आप इस पे अब आप कंपोज व्यू पे क्लिक कर सकते हैं। ठीक है, आपकी स्क्रिप्ट इस पेज पे आ गई, आपको ऐसे नजर नहीं आएगी। अब आप अपने इस पेज का प्रीव्यू कर सकते हैं। प्रीव्यू करता हूं मैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टाइटल लिखा रहा है ऊपर कंप्यूटर साइंस क्विज, जो कि मुझे यहाँ पर शो कर रहा है, और इस तरीके से मेरा जो ब्लॉग पर क्वेश्चन एंड आंसर है वो यहाँ पर शो हो गए। ठीक है, प्रीव्यू में मेरे बटन वर्क नहीं करेंगे। चलिए हम इसको पब्लिश भी कर देते हैं। यहाँ पर आपके पास प्रीव्यू पर हमने वापस से क्लिक करा, बाहर आ गए। यहाँ पर आपके पास एक बटन आ रहा है पब्लिश का, इसको हम पब्लिश कर देते हैं। यहाँ पर आपके पास आ रहा है पब्लिश पोस्ट, कंफर्म, कंफर्म कर देते हैं। ठीक है, तो हमारी जो पोस्ट है वो यहाँ पे पब्लिश हो चुकी है, आप देख सकते हैं। हम अपने ब्लॉग को अब देखते हैं कि किस तरीके का लग रहा है, हमारा क्वेश्चन आया नहीं आया। कंप्यूटर साइंस क्विज, फोटो वही आ गई लिंक से ऑटोमेटिकली। इसको हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे जो क्वेश्चन है या फिर शो ऑल क्वेश्चन करते हैं, सारे क्वेश्चन यहाँ पर आ रहे हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पर अब बटन वर्क कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं वो आप देखें, आप देख सकते हैं correct, okay, sorry try again, wrong हो गया। ठीक है, इस तरीके से आप यहाँ पर कंप्लीट क्वेश्चन एंड आंसर यहाँ पर दे सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे हमारा क्विज कंप्लीट हो जाता है और इस तरीके से आप अटैच कर सकते हैं। हाँ, अगर आपको थोड़ी बहुत programming आती है तो यहाँ पर आपको एक एडवांटेज हो जाता है कि आप इस तरीके की जो चीज़ें हैं यहाँ पर ऊपर जो इंडेक्स वगैरह का और जो नेक्स्ट का बटन आ रहा है आप ये हटा सकते हैं, इसमें से अनवांटेड चीज़ें हटा सकते हैं, साथ ही साथ अपने अकॉर्डिंगली कलर भी यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप क्रिएट कर सकते हैं एक इस तरह का dynamic quiz. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, ये जानकारी अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट video में नई जानकारी और नई ट्रिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद। चैनल Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलेगा।